हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्टेनोग्राफर भर्ती 2014 की, जिसका कोर्ट का आदेश आया हुआ है। परीक्षा का दूसरा व तीसरा चरण जो था अवैध करार था। यहाँ पर गलत तरीके से बोला गया है कि परीक्षा कराई गई है और इस तरीके से आप कह सकते हैं कि एक और भर्ती पे खतरा मंडराने लगा है। स्टेनोग्राफर भर्ती 2014 की बात करते हैं। अभी हाल ही में आपको पता होगा वीडियो का एग्जाम जो 2018 में हुआ था उसको भी पूर्ण रूप से रद्द कर दिया गया है। तो यहाँ पर देखिए स्टेनोग्राफर में बहुत सारे लोग जॉब भी करने लगे थे। अब ये समस्या आ रही, उन्हें पुनः परीक्षा फिर से देना पड़ेगा। तो ये सब हो क्या रहा है समझ में नहीं आ रहा है कि 2014 में भी देखिए ये हाल हुआ है, 2018 में तो क्या गवर्नमेंट बिल्कुल यही सोच लिया है कि वैकेंसियाँ तो निकालेंगे लेकिन इसको इतने अंधकार में रखा जाएगा कि कभी भी कुछ भी किया जा सकता है। इसके लिए अगर निरस्त करना था तो इसको तुरंत करना चाहिए। अब क्या है कि जो जॉब भी पा गए हैं उनके साथ क्या हो रहा है, बहुत बड़ा अन्याय ही हो रहा है एक तरीके से देखा जाए इतने साल बाद। तो यहाँ पर हम बात करते हैं आज ही की, देखिए लेटेस्ट खबर है, दैनिक जागरण में आया हुआ है, पढ़ सकते हैं। स्टेनोग्राफर भर्ती 2014 परीक्षा का दूसरा व तीसरा चरण अवैध करार है, हिंदी टाइप फॉन्ट बदलना बनी वजह। अब यहाँ पर इसका कारण बताया गया है, हिंदी फॉन्ट टाइप जो था उसको बदलना बनी वजह, पाँच माह में नए सिरे से टेस्ट कराने का निर्देश दिया गया है। यहाँ पर हम बात करते हैं, इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अधीनस्थ न्यायालय में 327 स्टेनोग्राफर और 2341 लिपिक भर्ती परीक्षा 2014 में स्टेनोग्राफर की स्टेज 2 व 3 की परीक्षा 5 माह में नए सिरे से कराने का निर्देश दिया है। अदालत ने कहा है कि 2015 में चयन परिणाम के बाद नियुक्त विभिन्न जिलों में कार्यरत अभ्यर्थी भी होने वाली परीक्षा देंगे, सफल होने पर ही उनकी नियुक्ति प्रोन्नति बरकरार रहेगी। मतलब पुनः परीक्षा होगी, सेकेंड और थर्ड स्टेज जब पास कर लेंगे तभी आपकी नौकरी मिलेगी। अगर आप नौकरी कर रहे हैं, नहीं परीक्षा दे पाए तो आपको बाहर कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सब पूरा लिखा हुआ है, समान अंक पर एक चयनित दूसरा बाहर। यहाँ पर भी देखिए थोड़ा सा विवाद हुआ है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने प्रदेश के अधीनस्थ न्यायालय में स्टेनोग्राफर भर्ती परीक्षा 2017 में न्यूनतम अंक, ठीक है ना, पाकर सफल अनुसूचित जाति के अभ्यर्थी का चयन ले, को लेकर पद खाली होने की स्थिति में नियमानुसार विचार करने का निर्देश दिया है। दो अभ्यर्थियों का एक समान अंक पाने की स्थिति में आयु में बड़े की नियुक्ति की गई। अदालत ने नियुक्ति में हस्तक्षेप से इनकार कर दिया है। यहाँ पर बात करते हैं दोस्तों, तो सभी को पता चल गया होगा कि इस तरीके से देखा जाए और यहाँ पर पूरा आप अच्छे से पढ़ सकते हैं। ये आदेश न्यायमूर्ति अश्विनी कुमार मिश्र ने विनीत कुमार व अन्य की याचिका को निस्तारित करते हुए दिया गया है। कोर्ट ने टाइपिंग टेस्ट में हिंदी टाइप की बिना पूर्व सूचना व तैयारी का मौका दिए मंगल फॉन्ट निर्धारित करने पर यह आदेश दिया है। ठीक है ना, मंगल फॉन्ट पे आदेश दिया गया था। याचकों का कहना था कि नियमानुसार इस तरीके से आप देख सकते हैं टेस्ट होता है। सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस पर अचानक मंगल फ्रंट में टाइप टेस्ट लेने से अभ्यास के अभाव में योग्य अभ्यर्थी चयनित होने से वंचित रह गए। ठीक है, अचानक अगर ले लिया गया मंगल फ्रंट से तो जो योग्य थे वो क्या थे, वंचित रह गए। इस तरीके से दोस्तों आप देख सकते हैं इसका दोबारा फिर से आपका जो सेकेंड और थर्ड स्टेज का एग्जाम हुआ था वो इसके बाद होगा। यहाँ पर आप पूरा लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर यह भी लिखा हुआ है कितनी हमारी वैकेंसी थी, सब आप देख सकते हैं। टाइप टेस्ट 2220 लोगों का हुआ था, किंतु चयन 2369 का हुआ था। ठीक है ना, तो इस तरीके से देख सकते हैं टीसीएस के परिणाम से तैयार किया गया और कमेटी इस तरीके से देख सकते हैं। तो दोस्तों यही आपको बताना था और जानकारी आपको पता भी चल गई होगी। ठीक है ना, चलिए तो ठीक है दोस्तों, बस यही आपको जानकारी देनी थी।